C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 9, Aankadon ka Prabandhan, पृष्ठ 210। 9.6 चित्रालेखों को खींचना। चित्रालेखों को खींचना एक रोचक क्रिया है, परंतु कभी-कभी कोई संकेत, जैसे कि एक चित्र जो पीछे दिए गए उदाहरणों में से एक उदाहरण में प्रयोग किया जा चुका है, इकाइयों के गुणज यानी मल्टीपल के रूप में भी प्रयोग हो सकता है तथा इसे खींचने में कठिनाई भी हो सकती है। इनके स्थान पर हम सरल संकेतों का प्रयोग कर सकते हैं। यदि एक संकेत 5 विद्यार्थियों को निरूपित करता है तो आप 4 या 3 विद्यार्थियों को किस प्रकार निरूपित करेंगे? हम ऐसी स्थिति की निम्न प्रकार से कल्पना करके हल कर सकते हैं। ये चिन्ह 5 विद्यार्थी निरूपित करता है, तो ये चिन्ह 4 विद्यार्थी निरूपित करता है, ये चिन्ह 3 विद्यार्थी निरूपित करता है और ये चिन्ह 2 विद्यार्थी निरूपित करता है। ये चिन्ह 1 विद्यार्थी निरूपित करता है। इसके बाद निरूपण का कार्य प्रारंभ करें। उदाहरण 7, किसी सप्ताह में एक कक्षा के 30 विद्यार्थियों की उपस्थिति निम्नलिखित है। इसे एक Chitralekh द्वारा निरूपित कीजिए। दिन, उपस्थित विद्यार्थियों की संख्या। सोमवार 24, मंगलवार 26, बुधवार 28, बृहस्पतिवार 30, शुक्रवार 29, शनिवार 22। हल। पहली की गई कल्पना के अनुसार 24 को इन चिन्हों से निरूपित किया जा सकता है, 26 को इन चिन्हों से निरूपित किया जा सकता है, इत्यादि। पृष्ठ 211। इस प्रकार Chitralekh निम्न होगा। दिन, विद्यार्थियों की संख्या। सोमवार, ये चिन्ह, मंगलवार, ये चिन्ह, बुधवार, ये चिन्ह, बृहस्पतिवार, ये चिन्ह, शुक्रवार, ये चिन्ह, शनिवार, ये चिन्ह। यहाँ हमने एक प्रकार का समझौता किया है कि 5 से कम को एक चित्र द्वारा कैसे निरूपित करें। इस प्रकार के चित्रों को तोड़ना सदैव संभव नहीं होता है। ऐसी स्थितियों में हम क्या करें?
निम्नलिखित उदाहरण का अध्ययन कीजिए। उदाहरण आठ। किसी वर्ष के प्रथम चार महीनों में किसी विश्राम गृह के लिए खरीदे गए बिजली के बल्बों की संख्या निम्नलिखित है। महीना बल्बों की संख्या, जनवरी 20, फरवरी 26, मार्च 30, अप्रैल 34। उपरोक्त को एक Chitralekh द्वारा निरूपित कीजिए। हल। माना कि ये चित्र 10 बल्बों को निरूपित करता है। जनवरी दो, फरवरी ढाई, मार्च तीन, अप्रैल साढ़े तीन। पृष्ठ 212। यहाँ जनवरी और मार्च के लिए चित्र बनाना कठिन नहीं है, परंतु 26 और 34 को चित्रों द्वारा निरूपित करना सरल नहीं है। हम निकटतम पाँच तक 26 को 25 और 34 को 35 ले सकते हैं। फिर हम फरवरी के लिए ढाई बल्ब और अप्रैल के लिए साढ़े तीन बल्ब दर्शा सकते हैं। प्रश्नावली नौ दशमलव दो। एक, पाँच गाँवों में पशुओं की कुल संख्या इस प्रकार है। गाँव ए अस्सी, गाँव बी एक सौ बीस, गाँव सी नब्बे, गाँव डी चालीस, गाँव ई साठ। संकेत एक्स का प्रयोग करके जो दस पशुओं को निरूपित करता है, इन पशुओं का एक Chitralekh बनाइए और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए, गाँव ई के पशुओं को कितने संकेत निरूपित करते हैं? बी, किस गाँव में पशुओं की संख्या अधिकतम है? सी, किस गाँव में अधिक पशु हैं, गाँव ए या गाँव सी में? दो, विभिन्न वर्षों में एक स्कूल के विद्यार्थियों की कुल संख्या निम्न सारणी द्वारा प्रदर्शित है। वर्ष, विद्यार्थियों की संख्या उन्नीस सौ छियानवे चार सौ, उन्नीस सौ अट्ठानवे पाँच सौ पैंतीस, दो हज़ार चार सौ बहत्तर, दो हज़ार दो छह सौ, दो हज़ार चार छह सौ तेईस। ए, एक संकेत का प्रयोग करके जो सौ विद्यार्थियों को निरूपित करता है, एक Chitralekh बनाइए और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए, वर्ष 2002 में कुल विद्यार्थियों की संख्या को कितने संकेत निरूपित कर रहे हैं? बी, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में कुल विद्यार्थियों की संख्या को कितने संकेत निरूपित कर रहे हैं? बी, कोई और संकेत लेकर जो 50 विद्यार्थियों को निरूपित करता हो, एक अन्य Chitralekh बनाइए। कौन सा Chitralekh अधिक सूचनाप्रद है?
नौ दशमलव सात, दंड Aalekh. आंकड़ों को चित्रालेखों द्वारा निरूपित करने में न केवल समय अधिक लगता है, बल्कि कभी-कभी यह कठिन भी होता है। आइए आंकड़ों को निरूपित करने की कोई अन्य चित्रीय विधि देखें। पृष्ठ 213। एक समान चौड़ाई यानी यूनिफॉर्म विड्थ के क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दंड यानी बार्स खींचे जा सकते हैं, जिनके बीच में समान दूरी रखी जाती है। इस प्रकार खींचे गए प्रत्येक दंड की लंबाई दी हुई संख्या यानी मान को निरूपित करती है। आंकड़ों को प्रस्तुत करने का यह चित्रीय निरूपण एक दंड आरेख यानी बार डायग्राम या दंड Aalekh यानी बार ग्राफ कहलाता है। नौ दशमलव सात दशमलव एक दंड Aalekh की व्याख्या। आइए किसी विशेष दिन यातायात पुलिस द्वारा दिल्ली के एक भीड़ वाले व्यस्त चौराहे से होकर जाने वाले वाहनों के बारे में किए गए अध्ययन के उदाहरण पर विचार करें। प्रातः छह बजे से दोपहर बारह बजे तक प्रत्येक घंटे में उस चौराहे से होकर जाने वाले वाहनों की संख्या नीचे दिए दंड Aalekh में दर्शाई गई है। एक इकाई यानी यूनिट को सांकेतिक रूप से एक खाने यानी बॉक्स से निरूपित किया गया है, यानी एक इकाई बराबर एक। पैमाना है एक इकाई यानी मात्रक लंबाई बराबर है सौ वाहन, अर्थात एक इकाई लंबाई बराबर सौ वाहन। हम देख सकते हैं कि अधिकतम यातायात सबसे लंबे दंड अर्थात बारह सौ वाहनों से निरूपित है और यह प्रातः सात से आठ बजे के अंतराल में है। इससे ठीक छोटा दंड आठ से नौ बजे के बीच में है। इसी प्रकार न्यूनतम यातायात दर्शाने वाला सबसे छोटा दंड अर्थात सौ वाहनों से है। यह प्रातः छह से सात बजे के अंतराल में है। इस छोटे दंड से ठीक अगला दंड ग्यारह से बारह बजे के बीच के समय का है। दो अति व्यस्त घंटों आठ से दस बजे में कुल यातायात स्कूल, कार्यालय और व्यापारिक संस्थानों के लिए एक हजार जमा नौ सौ बराबर उन्नीस सौ वाहन हैं, जो दो लंबे दंडों द्वारा प्रदर्शित हैं।
पृष्ठ 214। यदि आंकड़ों में संख्याएँ बड़ी हों तो आपको एक भिन्न पैमाने यानी स्केल की आवश्यकता पड़ेगी। उदाहरणार्थ, भारत की जनसंख्या वृद्धि की स्थिति को लीजिए। ये संख्या करोड़ों में है, इसलिए यदि आप एक इकाई बराबर एक व्यक्ति लेंगे तो Dand खींचना संभव नहीं हो पाएगा। अतः इस तरह का पैमाना चुनिए कि एक इकाई 10 करोड़ निरूपित करती हो। इस स्थिति में दंडालेख निम्न आकृति में दर्शाया गया है। इसलिए पाँच इकाई लंबाई का Dand 50 करोड़ निरूपित करता है और आठ इकाई लंबाई का Dand 80 करोड़ निरूपित करता है। यहाँ भारत की जनसंख्या करोड़ों में दर्शाई गई है और एक इकाई लंबाई बराबर है 10 करोड़ के। उदाहरण नौ। किसी स्कूल की एक विशेष कक्षा के निम्नलिखित Dand Aalekh को पढ़िए और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए, इस Aalekh का पैमाना क्या है? बी, प्रत्येक वर्ष स्कूल में कितने नए विद्यार्थी प्रवेश पाते हैं? सी, क्या वर्ष 2003 में विद्यार्थियों की संख्या वर्ष 2000 के विद्यार्थियों की संख्या की दोगुनी है? यहाँ विद्यार्थियों की संख्या को वर्षों के सामने दिखाया गया है। एक इकाई लंबाई बराबर है 10 विद्यार्थी के। हल ए, पैमाना है एक इकाई लंबाई बराबर 10 विद्यार्थी। अब बी और सी स्वयं कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.